अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। अमूल्य रतन, अमूल्य रतन, अमूल्य रतन।
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। godlywood studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। भक्ति में गाते हैं, तुम मात पिता हम बालक तेरे, तुमरी कृपा से सुख घनेरे। परंतु ईश्वरीय ज्ञान मिलने के पश्चात हम सच्चे अर्थ में परमात्मा के बालक बन जाते हैं। दिल से उन्हें पिता स्वीकार कर उनके सर्व खजानों, सर्वशक्तियों, सर्वगुणों के अधिकारी बन जाते हैं। बालक सोमालिक, इस स्वमान के वास्तविक अर्थ को आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा गहराई से समझेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। तो सब आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
तो सब आज हम बात करेंगे 9 दिसंबर 1985 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है बालक सो मालिक। तो सब स्टार्टिंग में परमात्मा कहते हैं कि मन जीत अर्थात मन के व्यर्थ संकल्प विकल्प जीत, ऐसे जीते हुए बच्चे विश्व के राज्य अधिकारी बनते हैं। इसलिए मन जीते जगत जीत गाया हुआ है। जितना इस समय संकल्प शक्ति अर्थात मन को स्व के अधिकार में रखते हो, उतना ही विश्व के राज्य के अधिकारी बनते हो। ऐसा मन जीते जगत जीत, इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
जगत जीत बनने की बहुत सुंदर विधि परमात्मा हम सब बच्चों को बता रहे हैं। मन जीते, अब मन को कैसे जीता जाए? क्योंकि मन का काम है संकल्प की रचना करना। संकल्प तो सदा ही चलते रहते हैं, कभी रुकते नहीं। लेकिन इसके अंदर जो व्यर्थ संकल्प हैं, जो विकारी संकल्प हैं, जिनको हम विकल्प कहते हैं, उनको रोका जाए। शुद्ध संकल्पों में रमण करें और शुद्ध संकल्पों में रहते रहते जब हम आत्माएं अपने संकल्पों पर कंट्रोल कर लेते, शुद्ध संकल्पों की जो संख्या है वो बहुत सीमित होती है।
जी।
जहाँ व्यर्थ मिक्स हो जाता है वहाँ संकल्प बहुत ज़्यादा बहने लगते हैं इधर उधर।
और व्यर्थ संकल्पों के प्रभाव के कारण आत्मा अपने कर्मेंद्रियों पर ही जीत प्राप्त नहीं कर पाती, इसलिए वो जगत जीत कैसे बनेगी।
हम्म।
परमात्मा अपने बच्चों को जगत जीत बनने की विधि बता रहे हैं कि मन जीते। जीतना एक होता है युद्ध करके जीतना और एक होता है स्नेह से जीतना।
जी।
जब हम मन से बहुत स्नेह से बातें करते हैं, अपने आप से बातें करते हैं, ये संकल्प मेरे काम का नहीं है, तो हम अपने प्यार की शक्ति से संकल्पों को के बहाव को रोक सकते हैं। जो व्यर्थ है, विकल्प है, उसकी बजाय मुझे ये संकल्प नहीं करने, यही संकल्प करने हैं।
जी।
तो अगर हम व्यर्थ और विकल्प को रोक लें और अच्छे अच्छे संकल्पों में रमण करने की आदत डाल लें तो हम अपने आप के स्वराज्य अधिकारी बन जाएंगे और जो स्वराज्य अधिकारी है वो विश्व राज्य का अधिकार स्वतः प्राप्त कर लेता है। इसलिए परमात्मा कहते हैं, ये दुनिया में भी कहा जाता है, मन जीते जगत जीत। जिसने मन को जीत लिया वो जगत को जीत सकता है।
जी। वैसे परमात्मा कहते हैं कि अभी इस समय ईश्वरीय बालक हो और अभी के बालक ही विश्व के मालिक बनेंगे। बिना बालक बनने के मालिक नहीं बन सकते। जो भी हद के मालिकपन का हद का नशा है उसे समाप्त कर हद के मालिकपन से बालकपन में आना है, तब ही बालक सो मालिक बनेंगे। तो सब बालक सो मालिक, इस स्वमान को थोड़ा सा स्पष्टता से बताएं।
वर्तमान समय हम सब परमात्मा के बच्चे बालक बनते हैं और बालक बन कर के उनकी शक्तियों के मालिक बन जाते हैं।
जी।
जो परमात्मा का वर्षा है, शक्तियां हैं, वो हमारी हो जाती हैं। इसलिए परमात्मा एक समान ये स्मृति में देते हैं कि इस समय जो बालक बनते हैं वो सर्व शक्तियों के मालिक बनकर के बालक सो मालिक कहलाते हैं। दूसरी तरफ परमात्मा कह रहे हैं जो हद का मालिकपन का नशा है, जब आप परमात्मा के बच्चे बन जाते हो तो जो मालिकपन का देहमान वाला नशा है, मैं बड़ा हूँ, मैं अनुभवी हूँ, अपने मालिकपन के अधिकार से जो आप लौकिक में रहते हो उस अधिकार को समाप्त करके जब आप बालक बन जाते हो तो विश्व के मालिक बन सकते हो।
जी।
इसलिए परमात्मा के बच्चे अभी बालक बन जाओ और फिर बालक बन करके उनकी श्रीमत पर चल करके विश्व का राज्य लेकर के विश्व के मालिक बन सकते हो।
जी। परमात्मा आगे कहते हैं कि बालक सो मालिक हूँ, यह स्मृति सदा निरअहंकारी निराकारी स्थिति का अनुभव कराती है। बालक बनना अर्थात हद के जीवन का परिवर्तन होना। जब ब्राह्मण बने तो ब्राह्मणपन की जीवन का पहला सहज ते सहज पाठ कौन सा पढ़ा?
बच्चों ने कहा बाबा और बाप ने कहा बच्चा, अर्थात बालक। इस एक शब्द का पाठ नॉलेजफुल बना देता है। बालक या बच्चा यह एक शब्द पढ़ लिया तो सारे इस विश्व की तो क्या, लेकिन तीनों लोकों का नॉलेज पढ़ लिया। वैसे बालक सो मालिकपन की इस विशेषता से हमें कौन-कौन सी उपलब्धियां होती हैं, इसको थोड़ा स्पष्टता से बताएं।
जब हम कहते हैं कि हम बालक हैं तो बालक है कौन? शरीर का संबंध यहाँ नहीं है, आत्मा का संबंध है।
जी। जी।
आत्मा शिव बाबा का बालक है, बच्चा है। माना वो निराकारी स्थिति में स्वतः स्थित हो जाता है। और जब वो निराकारी स्थिति में होता है कि मैं बच्चा हूँ, तो उसका जो अपना हद का नशा है, अहंकार है, वो समाप्त हो जाता है।
जी।
इसलिए परमात्मा पहली प्राप्ति, पहली उपलब्धि ये बताते हैं कि जब आप बालक बन जाते हो तो निराकारी और निरहंकारी स्टेज आपकी स्वतः बन जाती है।
जी।
अहंकार भी समाप्त हो जाता है और अपने आत्मिक स्वरूप में स्थित होकर के बालक बन करके आप रहते हो।
हम्म।
और जो बालक बन जाते हैं, परमात्मा उन बच्चों को अपना सब अधिकार भी दे देते हैं, क्योंकि बच्चे हैं। तो जो परमात्मा की शक्तियां हैं उन सर्व शक्तियों के हम मालिक बन जाते हैं। इसलिए बालक सो मालिक, मालिक बन करके फिर हम अपने कर्मेंद्रियों को भी चला सकते हैं, आर्डर में रख सकते हैं और दूसरी आत्माओं को भी सही रास्ता दिखा सकते हैं।
जी।
इसलिए परमात्मा हम सबको कहते हैं, इस बालक और मालिकपन के समान में, इस नशे के आधार से आप माया जीत बन सकते हो, सारे विश्व पर भी जीत प्राप्त कर सकते हो। अगर ये स्मृति रहती है कि हम किसके बालक हैं, स्वयं भगवान के बच्चे हैं, हम विश्व के मालिक हैं।
जी। परमात्मा आगे कहते हैं कि आज की दुनिया में कितने भी बड़े नॉलेजफुल हों, लेकिन तीनों लोकों की नॉलेज नहीं जान सकते। इस बात में आप एक शब्द पढ़े हुए के आगे कितना बड़ा नॉलेजफुल भी अनजान है। ऐसे मास्टर नॉलेजफुल कितना सहज बने हो। बाबा और बच्चे इस एक शब्द में सब कुछ समाया हुआ है। जैसे बीज में सारा झाड़ समाया हुआ है, तो बालक अथवा बच्चा बनना अर्थात सदा के लिए माया से बचना। माया से बचे रहो अर्थात हम बच्चे हैं, सदा इस स्मृति में रहो, सदा यही स्मृति रखो, बच्चा बना अर्थात बच गया।
जो बाबा का बच्चा बन गया वो माया से बच गया, क्योंकि वो बाबा के समान नॉलेजफुल बन गया।
हाँ जी।
जो बाबा का वर्षा है वो हमें अधिकार के रूप में प्राप्त हो जाता है।
एक तरफ बच्चा बनते ही पूरा ज्ञान इमर्ज हो जाता है, नॉलेज फुल आत्मा बन जाती है, त्रिकालदर्शी बन जाती है कि कैसे सृष्टि चक्र में मैं आत्मा पाठ बजाने के लिए आई हूँ। परमात्मा के पास जो शक्तियाँ हैं, जो ज्ञान धन है, उसके हम मालिक बन जाते हैं। तो परमात्मा यहाँ हम सबको कहते हैं कि बच्चे बन गए, किसी भी प्रकार का बड़ेपन का अहंकार नहीं रहेगा।
हम्म।
बच्चे बन गए तो नॉलेजफुल बन गए, बच्चे बन गए तो त्रिकालदर्शी बन गए। इसके कारण आप बच्चे बने माना माया के व्यर्थ से बच गए। बच्चे बन जाओ तो कई प्रकार की बातों से बच जाओगे।
हम्म।
जो बड़ा समझता है उसको कई प्रकार की बातों से लड़ाई करनी पड़ती, युद्ध करनी पड़ती है।
हम्म।
इसलिए अगर हम बाबा के बच्चे हैं तो बच्चे समझने से बाबा हमारा जवाबदार हो जाता है और हम नॉलेजफुल उनके वर्षे के अधिकारी बन जाते हैं।
बिल्कुल।
जो उनके पास नॉलेज है, जो हमें वो समझा रहे हैं, उसके हम मालिक हैं।
बिल्कुल, ईश्वरीय संतान अपने आप को समझना और समझ कर रहना, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हम सूक्ष्म रूप से अंदर से समझते हैं कि हम परमात्मा के बच्चे हैं, परंतु उस स्मृति में, उस स्थिति में और उस स्वमान में नहीं रहते।
बालक बनना माना जो माता पिता की क्वालिटी है, जो उसके पास शक्तियां हैं, वो बच्चा उसका मालिक बन जाता है।
जी। जी।
तो परमात्मा नॉलेजफुल है, परमात्मा त्रिकालदर्शी है, तो हम उनके बच्चे बन गए तो जो उनके पास ज्ञान है वो हमारे अंदर आ गया।
हम्म।
इसलिए परमात्मा कहता है जो नॉलेजफुल हैं, त्रिकालदर्शी हैं, वो आत्माएं स्वतः मायाजीत बन जाती हैं। बच्चे बन जाओ सिर्फ तो बच जाओगे सब बातों से।
जी, परमात्मा के कहते हैं कि कई बच्चे ऐसे सोचते हैं कि भूलने चाहते नहीं हैं लेकिन भूल जाता है। क्यों भूल जाता? तो कहते बहुत समय के संस्कार हैं और पुराने संस्कार हैं, लेकिन जब मरजीवा बने तो मरने के समय क्या करते हैं? अग्नि संस्कार करते हो ना, तो पुराने का संस्कार किया तब नया जन्म लिया। जब संस्कार कर लिया फिर पुराने संस्कार कहाँ से आए? जैसे शरीर का संस्कार करते हो तो नाम रूप समाप्त हो जाता है। अगर नाम भी लेंगे तो कहेंगे फलाना था, है नहीं कहेंगे। तो शरीर के संस्कार होने के बाद शरीर समाप्त हो गया। ब्राह्मण जीवन में किसका संस्कार करते हो? शरीर तो वही है, लेकिन पुराने संस्कारों, पुरानी स्मृतियों का, स्वभाव का संस्कार करते हो, तब मरजीवा कहलाते हो। तो सब मरजीवा की इस परिभाषा को थोड़ा स्पष्ट करें।
परमात्मा हम सबको एक लौकिक उदाहरण दे करके पुरानी स्मृतियों से मुक्त होने की विधि बता रहे हैं।
हाँ जी।
जैसे कोई शरीर छोड़ता है तो शरीर के साथ तो उसका जो संस्कार किया जाता है, शरीर का संस्कार करते हैं तो उस नाम और रूप से जैसे वो बदल जाता है। नाम भी अगर लेते हैं तो कहते हैं फलाना था, है नहीं कहते हैं, और रूप तो सदा के लिए उसका समाप्त हो जाता है।
जी।
तो परमात्मा अपने बच्चों को कहते हैं जब आप मरजीवा बन गए, नया जन्म ले लिया, तो आपके पुराने संस्कार, उनका तो आपने संस्कार कर दिया कि उन स्मृतियों को भी भूलना है। जो ब्राह्मणपन के नए संस्कार हैं, ईश्वरीय संस्कार हैं, दैवी संस्कार हैं, वो आपके संस्कार हैं।
जी।
जो पिछले जन्म के संस्कार थे, जो स्मृतियाँ थीं, जो स्वभाव थे, उनका आपने ज्ञान और योग से संस्कार कर दिया, उस अग्नि में उनको जला दिया। जब उनको जला दिया तो क्यों बार बार कहते हो कि मेरे पुराने संस्कार हैं इसलिए मैं भूल जाता हूँ, परमात्मा की याद भूल जाती है, मेरे से कर्म हो जाते हैं।
हम्म।
माना आपने अभी तक संस्कार नहीं किया है।
हम्म।
और संस्कार करके वैसे भी अगर कोई का संस्कार हो जाए और फिर सामने दिखाई दे तो उससे डर जाते हैं लोग, ये कहाँ से आ गया, तो छाया हो गई।
हम्म। जी।
परमात्मा कहता है आप बच्चे मरजीवा बन गए हो, इस मरजीवा जीवन के अंदर कोई भी पास्ट बातें जो इस पिछले जन्म की थी, शूद्रपने की थी, वो इस ब्राह्मण जीवन में इमर्ज नहीं होनी चाहिए।
जी।
वो भी स्मृति हो जाएगी, तब परमात्मा की निरंतर और स्वतः स्मृति रहेगी।
बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि बालक बनो अर्थात सभी बोझ से हल्के बनो। कभी तेरा कभी मेरा, यही मुश्किल बना देता है। जब कोई मुश्किल अनुभव करते हो तब तो कहते हो तेरा काम तुम जानो, और जब सहज होता है तो मेरा कहते हो। मेरापन समाप्त होना अर्थात बालक सो मालिक बनना। बाप तो कहते हैं बैगर बनो, यह शरीर रूपी घर भी तेरा नहीं, यह लोन मिला हुआ है सिर्फ ईश्वरीय सेवा के लिए। बाबा ने लोन दे करके ट्रस्टी बनाया है, यह ईश्वरीय अमानत है। आपने तो सब कुछ तेरा कह करके बाप को दे दिया। सब ट्रस्टीपन की इस भावना को थोड़ा स्पष्ट करें।
जब हम बाबा के बच्चे बन गए तो अंदर से हम कहते हैं सब कुछ तेरा।
जी।
तो परमात्मा कहते हैं कई बार तेरे और मेरे का बोझ उठा लेते हो। दुनिया में भी जब कोई बहुत भारीपन, कोई मेहनत का काम मुश्किल होती है, कठिनाई महसूस होती है, तो बाबा कहते बाबा ये तेरा काम है, तुम जानो।
हाँ जी।
और जब कोई सहज हो जाता है तो कहते हैं ये तो मैंने किया, मैं करता हूँ, ये मेरा काम था।
हाँ जी।
तो परमात्मा कहते हैं इस तेरे मेरे के चक्कर को छोड़ करके तुम बच्चे बन जाओ। बच्चे बने माना हमने सब कुछ उसको अर्पित कर दिया। ये तन मन धन जो मेरा था वो सब कहा तेरा है।
जी। जी।
और जब तेरा कहा तो परमात्मा बड़ा अच्छा मिसाल दे रहे हैं कि आप तो बेघर बन गए, कुछ रहा ही नहीं आपके पास।
हाँ जी।
ये घर भी दे दिया, माना तन भी तेरा। तो जब सब कुछ तेरा कह दिया, बेघर बन करके रहो।
परमात्मा ने अगर दिया है फिर से संभालने के लिए, अमानत है उसकी, तो इस अमानत को संभालो, घर को संभालो, माना शरीर को संभालो, मन को भी संभालो और तन धन को भी संभालो। तन मन धन सब तेरा।
जी।
तो परमात्मा इसकी बहुत गहरी परिभाषा सुना रहे हैं कि अगर तुम बालक बन गए तो तेरा कह दिया तो इसको कभी मेरा समझोगे तो बोझ हो जाएगा।
हम्म।
मैंने जो तुमको दिया है ये अमानत है, ट्रस्टी बन करके इसकी संभाल करो, इसको बढ़ाओ, इसको आगे रखो, इसको ध्यान से चलाओ, लेकिन इस पर अधिकार नहीं रखना।
हम्म, हम्म।
अधिकार रखोगे तो बोझ हो जाएगा और जहाँ बोझ होगा, भारीपन होगा, वहाँ पर मालिकपन का नशा समाप्त हो जाएगा।
बिल्कुल।
इसलिए परमात्मा हम सबको बहुत हल्का बनाने के लिए, बालक से मालिकपन का बैलेंस रखने के लिए कहते हैं तुम बेघर बन जाओ, सब कुछ दे दो और देने के बाद जो तुमको मिला अमानत के रूप में उसको संभालो जरूर, लेकिन अधिकार के रूप में नहीं, नहीं तो बोझ है।
बिल्कुल। परमात्मा आगे कुमारियों से बातचीत करते हुए कहते हैं कि कुमारियां सदा पूज्य आत्माएं हैं। अपने पूज्य स्वरूप को स्मृति में रखते हुए हर कर्म करो और हर कर्म के पहले चेक करो कि यह कार्य पूज्य आत्मा के प्रमाण है, अगर नहीं है तो परिवर्तन कर लो। पूज्य आत्माएं कभी साधारण नहीं होती, महान होती हैं। सौ ब्राह्मणों से उत्तम कुमारियां हो। वह सब पूज्यपन की स्मृति से कर्म करना, इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
भारत में विशेष करके छोटी बच्चियों का, कुमारियों का पूजन करते हैं और उनको बहुत पूज्य मानते हैं, पवित्र हैं, स्वच्छ हैं।
जी।
इसलिए परमात्मा कह रहे हैं ये जो पूज्यपन की स्मृति है कि मैं पूज्य हूँ, मैं कुमारी हूँ, कौमार्य हूँ, इससे आपकी स्थिति बहुत ऊंचे से ऊंची बन जाएगी, आप पूज्य स्वरूप में स्थित रह सकते हैं।
जी।
इसलिए परमात्मा अपने बच्चियों को, खास करके कुमारियों को ये समान स्मृति में दिलाते हैं कि आप कुमारियाँ सौ ब्राह्मणों से उत्तम गाई हुई हो। कहाँ सौ ब्राह्मण और कहाँ एक कुमारी जो पवित्र है, पूज्य है।
जी।
अगर इस समान में हम रहते हैं तो ऊंचाई ये है कि हम अपनी पवित्रता के बल से पूज्य स्वरूप में स्थित होकर के कम से कम अपने समान सौ ब्राह्मण तैयार करें, उनकी सेवा करें, उनको पवित्र बनाएं, तब वो ब्राह्मण कहलाएंगे।
हम्म। बिल्कुल।
अगर वो पवित्र नहीं बने तो ब्राह्मण ही नहीं है। तो ब्राह्मणों से उत्तम माना उनकी धारणाओं से भी आपकी धारणाएं ऊंची होनी चाहिए, तब कहेंगे सौ ब्राह्मणों से उत्तम एक कन्या।
सही बात। जी। हम्म।
तो पूज्य स्वरूप पवित्रता की निशानी है।
जी।
जितना पवित्रता हमारे जीवन में आती जाती है, कोई भी दैहिक आकर्षण से आत्मा मुक्त रहती है, उतना अनेक आत्माओं का कल्याण कर सकती है, सेवा कर सकती है।
बिल्कुल। तो सब परमात्मा कहते हैं कि सदैव अपने संकल्पों में हर रोज़ कोई ना कोई स्व के प्रति और औरों के प्रति उमंग उत्साह का संकल्प रखो।
जैसे आजकल के समय में अखबार में या कई स्थानों पर आज का विचार विशेष लिखते हैं ना, ऐसे रोज़ मन का संकल्प कोई ना कोई उमंग उत्साह का इमर्ज रूप में लाओ और उसी संकल्प से स्वयं में भी स्वरूप बनाओ और दूसरों की सेवा में भी लगाओ, तो क्या होगा, सदा ही नया उमंग उत्साह रहेगा। वैसे उमंग उत्साह सदा बरकरार रखने की इस विधि को थोड़ा स्पष्ट करें।
परमात्मा ने बहुत सुंदर मिसाल दिया कि आजकल अखबारों में एक वाक्य लिखते हैं जिसको लिखते हैं आज का सुविचार।
जी। हाँ जी।
ऐसे ही आप बच्चे रोज़ सवेरे उठ कर के कोई अच्छा विचार लो, और अगर मान लो अपने मन से विचार आपके अंदर नहीं क्रिएट होता है तो बहुत अच्छी विधियां हमारे साथ सामने हैं। परमात्मा के महावाक्य हैं, उनमें से कोई एक दो बातें वरदान की, स्लोगन की, कोई भी मुरली से, बाबा के महावाक्यों से हम एक सुविचार ले लें और उस सुविचार पर मनन चिंतन करें, उसमें अपने मन को लगाएं, विचार सागर मंथन जिसको कहते हैं।
जी। जी।
तो जितना हम अपने सुविचारों में रमण करेंगे उससे हमारा उमंग उत्साह बढ़ेगा, नया नया विचार आएगा।
बिल्कुल।
और साथ साथ अन्य आत्माओं को भी अगर हम वो सुविचार सुनाएंगे तो उनका भी उमंग उत्साह बढ़ जाएगा।
बिल्कुल।
ये उमंग उत्साह को बढ़ाने की बहुत अच्छी विधि है। कई बार हमारे संकल्प जो व्यर्थ चलते हैं उनकी बहुत लंबी क्यू लगी रहती है और वो व्यर्थ संकल्प हमारी खुशी को, हमारे उमंग उत्साह को ख़त्म कर देते हैं।
हम्म।
परमात्मा हम सबको कहते हैं बच्चे सवेरे सवेरे जब आँख खुलती है उस समय ही आप एक बहुत अच्छा विचार ले लो। मैं एक सर्वश्रेष्ठ आत्मा हूँ, मैं महान आत्मा हूँ, मैं हीरो पाठधारी आत्मा हूँ, मैं विश्व कल्याणकारी आत्मा हूँ, मैं मास्टर सर्वशक्तिमान आत्मा हूँ। कोई एक सामान ले लो, एक अच्छा विचार, और वो विचार लेकर के उस पर मनन करो, चिंतन करो, तो आपका नया नया विचार उमंग उत्साह दिलाएगा। और जो सामने वाली आत्माएं हैं उनको अगर वो विचार देंगे, सुनाएंगे, तो उनके अंदर भी उमंग उत्साह आ जाएगा।
बिल्कुल। परमात्मा ने इसलिए कहा कि रोज़ अमृत वेले विशेष उमंग उत्साह का संकल्प करो और फिर चेक भी करो, तो अपनी भी सदा के लिए उत्साह वाली जीवन होगी और उत्साह दिलाने वाले भी बन जाएंगे। परमात्मा आगे कहते हैं कि शक्तिशाली याद के बिना कोई भी अनुभव हो नहीं सकता, तो सदा शक्तिशाली बन आगे बढ़ते चलो। किसी भी देहधारी के पीछे जाना, सेवा देना, यह सब रॉन्ग है। सदा अपनी शक्ति अनुसार ईश्वरीय सेवा में लग जाओ और सेवा का फल पाओ। जितनी शक्ति है उतना सेवा में लगाते चलो, चाहे तन से, चाहे मन से, चाहे धन से।
एक का पदम गुणा मिलना ही है, अपने लिए जमा करते हो, अनेक जन्मों के लिए जमा करना है। वैसे इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
परमात्मा पिता हम बच्चों को सर्व खजानों से भरपूर संपन्न बनाने की विधि बता रहे हैं।
जी।
बच्चे, जो आपकी शक्तियां हैं, तन की, मन की, धन की, वो ईश्वरीय सेवाओं में लगा दो।
जी।
अगर इस समय संगम युग पर याद से अपनी स्थिति को शक्तिशाली बनाया, परमात्मा की याद से स्थिति शक्तिशाली बन गई, फिर आप जो संकल्प करें, जो बोल बोलें, जो कर्म करें, वो ईश्वरीय सेवा के प्रति हो। तो जितना आप सेवा में लगाते जाएंगे, विश्व कल्याण की सेवा में जितना आपका लग जाएगा इस समय, उतना आपका जमा का खाता भरपूर होता जाएगा। अपने आप को संपन्न बनाने का एक साधन है।
जी।
किसी भी व्यक्ति को कुछ देंगे तो वो लिमिटेड हो जाएगा, हद में आ जाओगे आप, उसके बंधन में बंध जाओगे। तो परमात्मा कहता है आपकी शक्तियां कोई हद में किसी व्यक्ति को देने की ज़रूरत नहीं है, वो बेहद में और विश्व कल्याण की सेवा में लगनी चाहिए।
जी। हम्म।
अगर बेहद विश्व कल्याण की सेवा में जो हमारे पास शक्ति है, हर एक के पास कोई ना कोई शक्ति है, कोई ये कभी नहीं कह सकता मेरे पास कुछ नहीं है।
बिल्कुल। हम्म।
मान लो अगर तन बीमार है, परमात्मा कहता बच्चे कोई बात नहीं है, इसको भूल जाओ, तुम्हारे पास मन अच्छा है। कोई कहे मन भी मेरा बड़ा चंचल है, कंट्रोल नहीं होता है, अच्छा धन है, तन है, मन है, धन है। मान लो कोई कहे मेरे पास तीनों चीज़ें नहीं है, तो आपके पास कोई विशेषता है, आप जी रहे हैं, आप रह रहे हैं, तो कोई तो विशेषता है।
जी।
उमंग की है, उत्साह की है, हिम्मत की है, निश्चय की है, नशे की है, बहुत सारी विशेषताएं व्यक्ति के अंदर हैं।
बिल्कुल।
उन विशेषताओं को भी आप सेवा में लगाओ तो आपका जमा का खाता बढ़ जाएगा, आपका उमंग उत्साह बढ़ेगा और जिनके प्रति आप सेवा करें उनका उत्साह बढ़ जाएगा। तो ये जमा करने की, पूंजी जमा करने की अच्छी विधि है। जो शक्ति है अगर इस समय ईश्वरीय सेवा में वो लग गई तो एक का कई गुना उसका रिटर्न परमात्मा के द्वारा प्राप्त होगा।
बिल्कुल।
इस समय भी मालामाल बन जाएंगे और भविष्य के अंदर भी आपको इसका रिटर्न प्राप्त होगा। इसलिए हर एक को कोई न कोई शक्ति वर्तमान समय, संगम के समय में विश्व कल्याण की सेवा में लगाना जरूरी है और जो जितना लगाएगा उतना उसका जमा का खाता भरपूर हो जाएगा।
जी बिल्कुल भाई साहब, आज हमने बालक सो मालिक इस स्मृति में रहने से होने वाली विभिन्न प्राप्तियों को गहराई से समझा। भाई साहब, स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति।
दर्शकों, आज के महावाक्यों में परमात्मा ने कहा कि जितना हम अपनी संकल्प शक्ति अर्थात मन के अधिकारी बनते हैं, उतना ही हम विश्व के राज्य अधिकारी बन सकते हैं। परमात्मा ने कहा कि मैं बालक सो मालिक हूँ। यह स्मृति हमें स्वतः ही निराकारी और निरहंकारी स्थिति का अनुभव कराती है। परमात्मा ने कहा कि परमात्मा का बच्चा बनना अर्थात माया से बच जाना और सर्व बोझों से मुक्त हो जाना।
दर्शकों, आज के महावाक्यों से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratan at the rate godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त वाणी के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार, बालक बनना अर्थात निर-अंहकारी निराकारी स्थिति का अनुभव करना, हद के जीवन का परिवर्तन होना, सदा के लिए माया से बचना। मरजीवा कब कहलाते हो? जब पुराने स्वभाव संस्कार व पुरानी स्मृतियों का संस्कार करते हो तब मरजीवा कहलाते हो। किए हुए संस्कार अगर जागृत हो जाते तो भूत कहेंगे। मनजीत अर्थात मन के व्यर्थ संकल्प विकल्प जीत है। इस समय मन को स्व के अधिकार में रखने से विश्व के राज्य अधिकारी बनेंगे।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।